Hello friends, welcome to my YouTube channel online learning website. दोस्तों, भारत की राजव्यवस्था में सिविल सेवा की परीक्षा हेतु चैप्टर नंबर ट्वेंटी टू संसद में हम लोग आज बात करेंगे राज्यसभा की स्थिति, जिसमें कि लोकसभा के साथ समान स्थिति, लोकसभा के साथ असमान स्थिति, राज्यसभा की विशेष शक्तियाँ एवं संसदीय विशेषाधिकार के बारे में। राज्यसभा की संवैधानिक स्थिति, जिसमें कि लोकसभा की तुलना में का तीन कोणों से अध्ययन किया जाता है। पहला, जहाँ राज्यसभा लोकसभा के बराबर हो। दूसरा, जहाँ राज्यसभा लोकसभा के बराबर नहीं हो। तीसरा, जहाँ राज्यसभा की विशेष शक्तियाँ हो जिनकी हिस्सेदारी लोकसभा के साथ नहीं होती है। लोकसभा के साथ समान स्थिति। निम्नलिखित मामलों में राज्यसभा की शक्तियाँ एवं स्थिति लोकसभा के समान होती है। पहला, समान विधेयकों को पुनः स्थापन तथा उनको पारित करना। दूसरा, संवैधानिक संशोधन विधेयकों को पुनः स्थापन और उनको पारित करना। तीसरा, वित्तीय विधेयक को पुनः स्थापन जिनमें भारत की संचित निधि से व्यय शामिल होता है। चौथा, राष्ट्रपति का निर्वाचन एवं महाभियोग। पांचवा, उपराष्ट्रपति का निर्वाचन तथा पद से हटाया जाना। राज्यसभा उपराष्ट्रपति को अकेले हटाने की पहल कर सकती है। उसे राज्यसभा के विशेष बहुमत संकल्प को पारित कर और लोकसभा के समान बहुमत की स्वीकृति द्वारा पद से हटाया जा सकता है। छठा, राष्ट्रपति को उच्चतम एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों, मुख्य निर्वाचन आयुक्त एवं लेखा महानियंत्रक को हटाने की सिफारिश। सातवां, राष्ट्रपति द्वारा जारी अध्यादेश की स्वीकृति। आठवां, राष्ट्रपति द्वारा घोषित तीनों प्रकार के आपातकालों की स्वीकृति। नौवां, प्रधानमंत्री सहित मंत्रियों का चयन। संविधान के अनुसार प्रधानमंत्री सहित सभी मंत्री दोनों में से किसी एक सदन के सदस्य होने चाहिए, हालाँकि वे केवल लोकसभा के द्वारा लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। संवैधानिक इकाइयाँ जैसे कि वित्त आयोग, संघ लोक सेवा आयोग, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक आदि की रिपोर्ट पर विचार करना। ग्यारहवां, उच्चतम न्यायालय एवं लोक सेवा आयोग के न्याय क्षेत्र में विस्तार। लोकसभा के साथ असमान स्थिति। निम्नलिखित मामलों में राज्यसभा की शक्तियाँ एवं स्थिति लोकसभा के असमान है। पहला, धन विधेयक को सिर्फ लोकसभा में पूरा स्थापित किया जा सकता है, राज्यसभा में नहीं। दूसरा, राज्यसभा धन विधेयक की अस्वीकृत या संशोधित नहीं कर सकती है। उसे इस विधेयक को सिफारिश या बिना सिफारिश के चौदह दिन के भीतर लोकसभा में लौटाना अनिवार्य होता है। तीसरा, लोकसभा राज्यसभा की सिफारिशों को स्वीकार या अस्वीकार कर सकती है। दोनों मामलों में इसे दोनों सदनों द्वारा स्वीकृत माना जाता है। वित्त विधेयक अकेले अनुच्छेद 110 का मामला नहीं है। इसे सिर्फ लोकसभा में पुनः स्थापित किया जा सकता है, लेकिन इसे पारित करने के मामलों में दोनों की शक्तियाँ समान हैं। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसे बताने की अंतिम शक्ति लोकसभा के अध्यक्ष के पास है। छठा, दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता लोकसभा के अध्यक्ष करता है।
सातवां, संयुक्त बैठक में लोकसभा ज़्यादा संख्या में जीतती है, सिवाय इसके कि वह सत्तारूढ़ पार्टी के सदस्यों की संख्या दोनों सदनों के विपक्ष से कम हो। आठवां पॉइंट, राज्यसभा सिर्फ बजट के पर चर्चा कर सकती है, उसके अनुदानों की मांगों पर मतदान नहीं कर सकती। नवा, राष्ट्रीय आपातकाल समाप्त करने का संकल्प लोकसभा द्वारा ही पारित किया जा सकता है। दसवां, राज्यसभा अविश्वास प्रस्ताव पारित कर मंत्रिपरिषद को नहीं हटा सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि मंत्रिपरिषद का सामूहिक उत्तरदायित्व लोकसभा के प्रति है, लेकिन राज्यसभा सरकार की नीतियों एवं कार्यों पर चर्चा और आलोचना कर सकती है। राज्यसभा की विशेष शक्तियाँ। संघीय चरित्र होने के कारण राज्यसभा की दो विशेष शक्तियाँ प्रदान की गई हैं जो लोकसभा के पास नहीं है। पहला, यह संसद की राज्य सूची में से विधि बनाने हेतु अधिकृत कर सकती है। दूसरा, यह संसद को केंद्र एवं राज्य दोनों के लिए नई अखिल भारतीय सेवा के सृजन हेतु अधिकृत कर सकती है। उपरोक्त बिंदुओं का विश्लेषण करने पर ज्ञात होता है कि हमारी संवैधानिक व्यवस्था में राज्यसभा की स्थिति उतनी दुर्बल नहीं है जितनी कि हाउस ऑफ द लॉर्ड्स की ब्रिटिश संवैधानिक व्यवस्था में है। दूसरी ओर राज्यसभा की स्थिति उतनी शक्तिशाली भी नहीं है जितनी कि अमेरिका की संवैधानिक व्यवस्था में। वित्तीय मामलों एवं मंत्रिपरिषद के मंत्रियों के ऊपर नियंत्रण के अतिरिक्त अन्य सभी मामले में राज्यसभा की शक्तियाँ लोकसभा के बराबर ही हैं। यद्यपि राज्यसभा को लोकसभा की तुलना में कम शक्तियाँ दी गई हैं, लेकिन इसकी उपयोगिता निम्नलिखित आधारों पर की गई है। पहला, यह लोकसभा द्वारा जल्दबाजी में बनाए गए हैं। दोषपूर्ण, लापरवाही या अविवेकपूर्ण विधान की और समीक्षा और उस पर विचार के उपबंध के रूप में जांचा जांचा पाए है। दूसरा, यह उन या उन अनुभवी एवं पेशेगत लोगों को प्रतिनिधित्व देती है जो सीधे चुनाव का सामना नहीं कर सकती। राष्ट्रपति बारह ऐसे लोगों को राज्यसभा के लिए मनोनीत करता है। तीसरा पॉइंट, यह केंद्र के अनावश्यक हस्तक्षेप के खिलाफ राज्यों के हितों की रक्षा करते हुए संघीय संतुलन को बरकरार रखती है। संसदीय विशेषाधिकार अर्थ, संसदीय विशेषाधिकार विशेष अधिकार है, उन्मुक्तियाँ एवं छूटें हैं जो संसद के दोनों सदनों, उन इनकी समितियाँ और इनके सदस्यों का प्राप्त होते हैं। यह इनके कार्यों की स्वतंत्रता और प्रभाविता के लिए आवश्यक है। इन अधिकारियों के बिना सदन न तो अपनी स्वायत्तता, महानता तथा सम्मान को संभाल सकता है, न ही अपने सदस्यों को किसी भी संसदीय उत्तरदायित्वों के निर्वहनों के लिए सुरक्षा प्रदान कर सकता है। संविधान ने संसदीय अधिकार उन व्यक्तियों को भी दिए हैं जो कि संसद के सदनों या इसकी कमी में भी किसी भी समिति के बोलते में हिस्सा लेते हैं। भारत के महान्यायवादी तथा केंद्रीय मंत्री शामिल हैं। यहाँ पर स्पष्ट करना आवश्यक है कि संसदीय अधिकार राष्ट्रपति के लिए नहीं है, बल्कि संसद का एक अंतरिम भाग भी है।
वर्गीकरण। संसदीय विशेषाधिकारों को दो भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है। पहला, वे अधिकार जिन्हें संसद के दोनों सदनों, दोनों सदन सामूहिक रूप से प्राप्त करते हैं। दूसरा, वे अधिकार जिनका उपयोग सदस्य व्यक्तिगत रूप से करते हैं। सामूहिक अधिकार। संसद के दोनों सदनों के संबंध में सामूहिक विशेषाधिकार निम्न है। पहला, इसे अपनी रिपोर्ट, वाद विवाद और कार्यवाही को प्रकाशित करने तथा अन्य अन्य को इसे प्रकाशित न करने देने का अधिकार है। उन्नीस सौ अठहत्तर के फोर्टी फोरवें संशोधन अधिनियम ने संसद को पूर्व अनुमति बिना संसद की कार्रवाई को सही रिपोर्ट के प्रकाशन की प्रेस की स्वतंत्रता को पुनर्स्थापित किया, किंतु यह सदन की गुप्त बैठक पर लागू नहीं होता है। दूसरा पॉइंट, यह अपनी कार्यवाही से अतिथियों को बाहर कर सकती है तथा कुछ आवश्यक मामलों पर विचार विमर्श हेतु गुप्त बैठक कर सकती है। तीसरा, वह यह अपना कार्यवाही के संचालन, कार्य के प्रबंध तथा मामलों के निर्णय हेतु नियम बना सकती है। चौथा, यह सदस्यों के साथ बाहरी लोगों को इसके विशेषाधिकारों के हनन या सदन की अवमानना करने पर निदित चेतावनी या कारावास द्वारा दंड दे सकती है। पांचवा, इसे किसी सदस्य की बंदी, अवरोध, अपराध, सिद्धि, कारावास या मुक्ति संबंधी तत्कालिक सूचना प्राप्त करने का अधिकार है। छठा, यह जाँच कर सकती है तथा गवाह की उपस्थिति तथा संबंधित पेपर तथा रिकॉर्ड के लिए आदेश दे सकती है। सातवां, न्यायालय सदन या इसकी समिति की कार्यवाही की जाँच के लिए निषेधित है। आठवां पॉइंट, सदन क्षेत्र में पीठासीन अधिकारी की अनुमति के बिना कोई व्यक्ति बंदी नहीं बनाया जा सकता और ना ही कोई कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। व्यक्तिगत विशेषाधिकार। व्यक्तिगत अधिकारों में संबंधित विशेषाधिकार निम्न है। व्यक्तिगत अधिकारों में संबंधित विशेषाधिकार निम्न है। पहला, उनमें उन्हें संसद की कार्रवाई के दौरान कार्रवाई चलने से 40 दिन पूर्व तथा बंद होने के 40 दिन बाद तक बंदी नहीं बनाया जा सकता। यह अधिकार केवल नागरिक मुकदमों में ही उपलब्ध है तथा आपराधिक तथा प्रतिबंधात्मक निषेध मामलों में नहीं। दूसरा, उन्हें संसद में भाषण देने की स्वतंत्रता है। कोई सदस्य संसद या इसकी समिति के में दिए गए व्यक्तित्व या मत के लिए किसी भी न्यायालय की किसी भी कार्रवाई के लिए जिम्मेदारी नहीं और यह स्वतंत्रता संविधान के प्रावधान तथा संसद की कार्रवाई के नियम एवं स्थायी आदेश के संचालन से संबंधित है। तीसरा, वे वे न्याय निर्णय सेवा से मुक्त हैं। वे संसद के सत्र में किसी न्यायालय से लंबित मुकदमे में प्रमाण प्रस्तुत करने या उपस्थित होने के लिए मना कर सकते हैं। विशेषाधिकारों का हनन एवं सदन की अवमानना। जब कोई व्यक्ति या प्राधिकारी किसी संसद सदस्य की व्यक्तिगत और संयुक्त क्षमता में इसके विशेषाधिकार अधिकारों की उन्मुक्तियों का अपमान या उन पर आक्रमण करता है तो इसे अपराध विशेषाधिकार हनन कहा जाता है और यह सदन द्वारा दंडनीय है। किसी भी तरह से या कृत्य या चूक जो सदन उसके सदस्यों या अधिकारियों के मामलों के कार्य संपादन में बाधा डाले, जो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से सदन या मर्यादा, शक्ति तथा सम्मान के विपरीत परिणाम दे की अवमानना जाएगा। यद्यपि दो अभिव्यक्तियों विशेषाधिकार हनन और सदन की अवमानना एक दूसरे के लिए प्रयुक्त होता है, तथापि इनके अर्थ भिन्न हैं। समानता विशेषाधिकार हनन सदन की अवमानना हो सकती है। इसी प्रकार सदन की अवमानना में विशेषाधिकार हनन भी शामिल हो सकता है। तथापि सदन की अवमानना का अर्थ का व्यापक प्रभाव है। विशेषाधिकार हनन के बिना भी सदन की अवमानना हो सकती है। इसी प्रकार ऐसे कृत्य जो किसी विशिष्ट विशेषाधिकार का हनन नहीं है, परंतु वे सदन की मर्यादा और प्राधिकार के विरुद्ध सदन की अवमानना हो सकते हैं। उदाहरण के लिए सदन के विधायी आदेश को न मानना विशेषाधिकार का हनन नहीं है, परंतु सदन की अवमानना के लिए दंडित किया जा सकता है। विशेषाधिकारों की स्रोत मूल रूप से संविधान में दो विशेषाधिकार बताए गए हैं। ये हैं संसद में भाषण देने की स्वतंत्रता तथा इसकी कार्यवाही के प्रकाशन का अधिकार। अन्य विशेषाधिकारों के संदर्भ में यह ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स, इसकी समितियाँ तथा आरंभ तिथि से इसके सदस्यों द्वारा सम्मान, जब तक कि संसद द्वारा घोषित न हो। उन्नीस सौ अठहत्तर के फोर्टी फोरवें संशोधन अधिनियम कहता है कि संसद के दोनों सदनों के अन्य विशेषाधिकार इसकी इसकी समितियों और सदस्यों के आरंभ होने की तिथि से प्राप्त हो सकते हैं। इसका अर्थ है कि अन्य विशेषाधिकारों के संदर्भ में सभी स्थिति समान रहेगी। दूसरे शब्दों में संशोधन सिर्फ मौखिक रूप से संशोधित होगा। इसे ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स के संदर्भ में बिना किसी परिवर्तन के लाया जा गया है। यह उल्लेखनीय है कि संसद तक अब तक विशेषाधिकारों का संहिताबद्ध द्वारा संबंध में कोई विशेष विधि बनाया नहीं बनाया गया है। वे पांच स्रोतों पर आधारित है। पहला, संवैधानिक उपबंध, दूसरा, संसद द्वारा निर्मित अनेक विधियाँ, तीसरा, दोनों सदनों के नियम, चौथा, संसदीय परंपरा, पांचवा, न्यायिक व्याख्या।